उधारण 16 यदी 15 वैक्ति किसी काम को 40 दिन में करते हैं बताईए उस काम के चोथाई हिस्से को कितने वैक्ति 15 दिन में कर लेंगे हल यदी 15 वैक्ति एक काम को करते हैं बराबर 40 दिनों में तो 15 वैक्ति एक बटा चार काम को करते हैं बराबर चालीस गुणा एक बटा चार दिनों में जब इसे हम हल करेंगे तो हमारे पास दस चार एकम चार चार तहम चालीस दस दिनों में तो हमने देखा कि पंदरा वैक्ति एक बटा चार काम को करते हैं चालीस गुणित एक बटा चार बराबर दस दिनों में मान लो एक बटा चार काम को एक्स वैक्ति पंदरा एक्स वैक्ति पंदरा दिनों में पूरा कर लेंगा कर लेंगे तो हम जानते हैं कि वैक्तियों की संख्या दिनों की संख्या के वयूत्करम्नपाती है तो इसे निम्फ तरीके से लिखा जा सकता है तो इसे इस तरीके से लिखा जा सकता है व्यक्तियों की संख्या व्यक्तियों की संख्या और दिनों की संख्या अब यहां व्यक्तियों की संख्या हमारे पास 15 व्यक्ति है 15 व्यक्ति, अनुपात, एक्स व्यक्ति, उसी तरह से समाना अनुपात, हमारे पास पहले स्थिती में किते दिन है, 15 दिन, अनुपात, 10 दिन, यहां पे हमारे पास 10 दिन आया, इसे हम लिखेंगे 15 बटा एक्स, समान अनुपात के जगह में, बराबर 15 बटा 10, और इसे हल करेंगे अपन, तो हमें प्राप्त होंगा, 15 गुणित 10 बराबर, एक्स गुणित 15 या, एक्स बराबर 15 गुणित 10 बटा 15, 15 को आंशर हर से काटने पर, एक्स बराबर हमें 10 प्राप्त होता है, अता हम कह सकते हैं, कि 10 व्यक्ति इस कार को, चौथाई भाग को 15 दिन में कर लेंगे, अता 10 व्यक्ति इस कार को, चौथाई भाग को 15 दिन में पूर्ण करते हैं, तो हमारा उत्तर जो है, एक्स बराबर 10 व्यक्ति होंगा, यह इस प्रश्न का हल है, उधारन 17 दो नल A और B एक टंकी को क्रमशा 30 मिनट और 40 मिनट में भर सकते हैं तीसरा नल C उस टंकी को 60 मिनट में खाली कर सकता है यदि तीनो नल एक साथ खोल दिये जाए तो टंकी को भरने में कितना समय लगेंगा हल चूंकि नल A द्वारा 30 मिनट गलत हो गया है यहां मिनट गलत हो गया है इसको इतना मिटार देखें यहां से चूंकि हल चूंकि नल A द्वारा 30 मिनट में तंकी का भरा गया भाग बराबर एक है इसलिए एक मिनट में तंकी का भरा गया भाग बराबर एक बटा 30 मिनट में तंकी का भरा गया भाग होगा चूंकी दूसरी सिती में चूंकी नल B द्वारा 40 मिनट में टंकी का भरा गया भाग वराबर एक है इसी लिए एक मिनट में में नाल द्वारा नाल द्वारा टंकी का भरा गया भाग बराबर एक बटा चालीस है चूंकी नल सी द्वारा साट मिनट में खाली किया किया गया भाग बराबर एक है इसी लिए एक मिनट में नल द्वारा तंकी का खाली किया भाग खाली किया गया भाग द्वार भाग एक बटा 60 का पक्षानतर करेंगे तो एक बटा 60 होगा तीनो नलो को एक साथ चालू करने पर दो नलो से तंकी में पानी जाएंगा लेकिन तीसरे नल से तंकी में पानी निकलता जाएंगा अतह एक मिनिट में टंकी का भरा गया भाग बराबर एक बटा तीस हमारा जो है पहले नल से टंकी में भर रहा है पानी धन बी नल से एक बटा चालीस ए नल से एक बटा तीस और बी नल से एक बटा चालीस और फिर सी नल से पानी क्योंकि टंकी से बाहर निकल रहा है इसलिए रिण एक बटा साट इसके बाद जब हम इसका लगुत्तम निका लेंगे तो लगुत्तम आएंगा 30, 40, 60 का 120, 120 को जब हम 30 से भाग करेंगे, 120 भागी 30, तो हमें 4 प्राप्त होगा, 4 गुणी ते 4 धन, 120 को 40 से भाग करेंगे, तो हमें प्राप्त होगा, 3 को एक से गुणा करेंगे, तो 3 रिण 120 को जब हम भाग करेंगे 60 से तो 60 के पहाड़े में 60 डुनी 120 तो 2 तर आया 2 को एक से गुणा किए तो 2 हुआ बराबर 4 और 3 साथ साथ में से दो गया तो 5 बटा 120 चूंकि चूंकि 5 बटा 120 भाग भरने में भरने में लगा समय लगा समय बराबर एक मिनिट है इसी लिए पूरा भाग पूरा एक भाग अर्थात तंकी को भरने में लगा समय लगा समय बराबर एक बटा 5 बटा 120 होगा जब हम इसको गुणा में लिखेंगे तो यह हो जाएगा इसका व्यूत करेंगे तो 120 बटा पांच जो 120 को पांच से जब हम भाग करेंगे तो हमें 24 मिलेंगा तो इस तरह से 24 मिनट में इस तरह से 24 मिनट में टंकी का पूरी टंकी को भरने में लगा समय बराबर 24 मिनट यह इस प्रश्न का हल है झाल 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 झाल